हलो दोस्तों नय निर्मल आप सबकी दोस्त मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है आपसब का तो दोस्तो आज में आपके लिए यह बहुत ही अच्छा सा इज़ी सा डिसा डिजाइंग ले कर आईए जो बनाने में बहुत ही असान है बना सकते हैं इस डिजाइन में हमें 4K घंदे चाहिए तो यह हम बहुत असार IZ है चलिए दोस्तों हम आपको डेसाइन बताना के लिए तो यह देखिए दोस्तों पहले हम स्टार्टे में दो फंदे उल्टे बनाएंगी और दो फंदे सीधे बनाएंगी आप अपना जो भी बॉडर बॉडर बनाने के बाद आप इस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं दो फंदे उल्टे दो फंदे सीधे वह आपने इसी तरह से रपीट करना है पुरी सिलाई आपने दो फंदे उल्टे दो फंदे सीधों से आपने डजाइन को बनाना है बनाने में बहुत ही असान है डजाइन बेगडर भी इसको बना सकते हैं और आप इस वाले डजाइन को किसी भी डाल सकते हैं बच्चों के जैन्स के लोडीज के वहता कि बड़ी एजवालों के लिए भी पीवला डिजाइन आप आराम से डाल सकते हैं दोसंदे और तो दोसंदे सीधे दोस्तों मेरे यहां पर जो फंदे है लास्ट में दो सीधे आये हैं लेकिन आप जब भी फंदे ढाले तो आपके लास्ट में भी 2 फंदे उल्टे ही आने चाहिए ठीक है तो आप इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखना कि अगर स्टार्टिंग में दो फंदे उल्टे हैं तो लास्ट में भी आपके दो फंदे उल्टे आने चाहिए अब देखिए उल्टी तरफ से जो फंदे हमने सीधे बनाए हैं वो फंदे हमारे उल्टे बनेगे और जो उल्टे बनाए हैं वो सीधे बनेगे है इस स्टार्टिंग में हमारे रॉंग साइड से देख़ी गोर्पंदे उलटे जो सीधे थे झो इस तरफ से उलटे थे वो रॉंग साइड से सीधे बनेंगे, आपको एक बार दिक्कत होगी, फिर आपको धीरे धीरे आपका हाथ भी बढ़ जाएगा, और आपको डजाइन भी समझ भी आजाएगा, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, बस एक बार आपको ध्यान रखना है, उसके बार आपको अपने आप समझ में आजाएगा, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, तो दोस्तों ये चार सुलाई का डिजाइन है, और लास्ट में दो फंदे हमारे सीधे बनेंगे, आगे देखिए हमारे डिसाइन की, चौथी सिलाई, चौथी सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिए, ये क्यों उटी सीधी सिलाई तो हम सभी बना लेते हैं, अब ये हमारी हमें सिलाई है, एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, धागा बाहर करेंगे, ये जो फंदा है हमार पीछे बनाईगे, ये और फंदा तरह बनाएंगे तरह आगे देखिए, इस तरफ से बैक साइट से ये जो उल्टा फंदा हमें दीख रहा है, धागा इसल्टा हमें निख रहरा है। और इस वाले फंदे को इस तरह से लाई में लेंगे इस फंदे को छोड़ देंगे और इस फंदे को इस तरह से पलट के सीधा कर लेंगे और फिर इसको भी बना लेंगे तो इससे हमारा ये जो है थोड़ा सा फ्निसिंग में डिजाइन बन जाता है आगे फिर से देखिए ये यह उल्टा फंदा है और यह सीधा है तो सीधे वाले फंदे को हमने पहले बनाना है और फिर उल्टे वाले फंदे को भी सीधा बना देगे पूरी सलाई हमारी सीधी ही बनेंगी जो पीछे वाला फंदा है उसे हम पहले बनाएंगे और आगे वाले को बात में दो अब यह यह वाले फंदे को इस तरह से सलाई में लेके खलट के सीधा कर लेंगे, यह आप उतार के भी इसको कर सकते हैं, वो तरीका भी मैं आपको बता देती हैं, यह वाला फंदा इधर वाला तो हम असानी से बना लेते हैं, पीछे वाले को पहले बुन लो, पर इस वाले को बाद में, यह वाले फंदे को आप लेके, इस तरह से इस वाले फंदे को पहले आप पीछे से इसको बन लेंगे, आगे ले आएंगे, इस वाले फंदे को पलटके इसी तरह से सीधा करके ही आपने हर बार बनाना है, जो भी आपको तरीका सही लगे, आप उसी तरह से इस फंदे को बन सकते हैं पुरी सलाई आपने सीधी ही बनानी है यह है कि पीछे वाले फंदे को पहले बनाएंगे और आगे वाले को बाद में बनाएंगे और इस वाले फंदे को जब हमने इस तरफ से पीछे से लेना है तो हमने फंदे को पलटके सीधा कर लेना है तो हमारा जो डिजाइन है थोड़ा निशिन से बनेगा नहीं तो हमारी इधर वाली जो लाइन है यह हमारी टेड़ी बड़ी हो जाएगी इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है इस तरह से उसकंदे को गिरा देंगे और आगे वाले को फलटके इस तरह से सीधा कर लेंगे वस यह इतना सा डेजाइन है बहुत यह असान डेजाईन है और बहुत ज़लदी भी बनने वाला डेजाईन है तो यह पर घृष दर अगे यहां पर सीधार फंदे थे इसलिए मेरा यह एक ही के बाद आपको देखा देखती है तो यह देखिए दोस्तों यह हमारा जो डिजाइन है कंपुरीट हो गया है यह देखिए बढ़ने के बाद बहुत ही पूपसूरत सा डिजाइन बनता है बिल्कुल छोटी-छोटी सी बुलती है आप इसको किसी के लिए भी डाल सकते हैं बहुत ही खूपसूरत सा डिजाइन बन के आता है और बनाना तो बहुत ही असान है तो चलिए दोस्तों आपको मेरा डिजाइन कैसा लगा समझाने का तरीका कैसा लगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शियर कर दीजिए अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो च